यह देखें जी दोनों चीजें हमने कर यह देखें जी और इसकी बुनाई अपने आपको तो पता ही है सुबा सुबा का अगाज हो चुक है तो आज तो बाहर ऐसे लग रहा है जैसे दुपायर का टाइम है माशाला इतनी अच्छी दूट निकली हुई है तो टाइम जी हो गया हमारा काम पे जाने के लिए तो चले आएंग पे चलते हैं काम पे गड़ी जी हमारी आचुकी है असलाम अले काम कैसे आप ठीक है क्या हुआ है गले को क्यों आइसक्रीम खा के चले जी ये देखे आइसक्रीम का कमाल गर्मी में भी गलाख राब हो गया है आज सुबा सुबा ऐसे लग रहा है जैसे तो पहर का टाइम है ना मैं उठी हूँ मैं एका वाओ माशाला इतनी अच्छी दूपनी के लिए मैं एक असलागर दुपर का टाइम हो चुका है नहीं जी वैसे तो सुबा का ही टाइम है तो आप जलें जी अपनी इते तो मिलते हैं जी आपको वापसी पे काम जी हमारा हो गया फिनिश तो आप जा रहे हैं घर तो घर जा के आप से करते हैं मुलकात काम से जी घर आके तो नाश्ता बगरा किया है तो फिर सोचा है आज क्या बनाना तो हमें आया हुआ था करबानी का गोश्ट तो थोड़ा सा गोश्ट थोड़ा सा कीमा था तो मैं काते हैं नमकीन गोश्पी क्योंकि थोड़ा सा ही है कुछ चड़बी उतारी है तो और थोड़ा सा हो गया तो मैंने का चले कोई बात रही है, दोनों चीज़े बनाते है, कीमा भी थोड़ा सा बनाते है, और गोश भी बनाते है, तो रेस्पी जी, इंग्रीडियन वगारा मैंने रेडी कर दी है, तो बिना टाइम्स आया किये, चलते हैं अपनी रेस्पी की तरफ, इंग्रीडियन है यह है लैम्ब का गोश्ट यह तकरीब हाफ के जी के करीब होना है तो गार्लिक और जंजर के तू गार्लिक यू और इसमें जाएगी कुटी होई ग्रीन चिली और यह है जी इसके स्पाइस उसमें नमक ब्लैक पेपर और थोड़ा सा दादरा किया हुआ दनिया ओवसली ओली और थोड़ा सा लैम्मन भी जाएगा यह है जी लैम्मन यह भी जाएगा थोड़ा सा तो चले आएं बनाना शुरू करते हैं यह बनाते हैं जी प्रेशर में सब के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो देख्चे में रखके तो इसको यह कड़ाई में रखके इतना 40 मिनट 30 म बहरा लगाएं तो बेहते हैं कि आप इसको प्रेशे में बनाए और जंदी भी बन जाता है यह प्रेशर में जाते हैं और चिपटी कहीं है जाता है गयरलिक ंजंगेश तो यह टाइम भी आपका सेफ और illos पहलगा है ऑःस ल्मन एओ अब जता जी इसमें यूदuş напेगा है और इसमें यूद फानीघ पेपंट यूदा जहाएगा येशित कर्फ गाने इक नियूदाये समं कमग नोग्य जदो by.. के डाले हैं पता नहीं पहले मैंने आपको क्या बताया कर देखते हूं मैंने पहले आपको क्या बता है तो यह प्रेशर लगा दिया है जब इसकी सीटी बोलेगी 10 मिनिट रखके तो फिर इसको हम बंद कर देंगे प्रेशर से जी निकाल के हमने कड़ाई में डाल दिया क्यूंके पानी बिल्कुल ड्राय हो चुका था प्रेशर के अंदर तो अब इसमें एड कर देते हैं ग्रीन चिली चुला करते हैं और साथ ही डालते हैं थोड़ा सा ओयल आपने ज्यादा नहीं डालना है तो क्रीब बन आपने दो से तीन टेबल स्पूम डालना अब जी इसमें एड कर देते हैं ब्लाइक प्रेपर भी साथ ही जाता है सुका दनिया आपने इसमें प्रेट कर भुनाई और इसकी बुनाई अपने अच पर देज आउच करने है तीज आउच पर नहीं करने है लाइक जो पिन तरह på लिए नहीं कर देदा लिए अच्छार्ण के लिए भाग दिखा जिए याज और इसमें लेमन पर देख कर देते नहीं तो के दूद दन बड़नेंगों दो ज्रो अब जी इसमें एड़ कर देते हैं कुरंडिया अगर आपके पास फ्रेश जंजर है तो जरूर डालिएगा क्योंकि मेरे पास नहीं है खत्म हुआ हुआ है अब जी इसको पांच मिनट के लिए मैं थोड़ी देर स्टीम पर रहने दूँगी तो उतनी देर में मैं कीमे के इंग्रीडियन रेडी कर लेती हुआ इसको रखे हुए पांच मिनट हो गए है तो अब इसको देखते हैं चुला मैंने बंद कर दिया है और ये देखें बहुत ही मज़े का जो मेरा लूना गोश है वो रेडी हो चुका है और इसमें से जो स्मेल आ रही है ना ग्रीन चिली जो मैंने कुटी हुई डाली है बहुत मज़े की स्मेल आ रही है क्योंकि उसके साथ इसको भूना है तो बड़ा मज़े का मैं आपको टेस्ट करके बताती हो भी बहुत मज़ेगा बना है और बड़ा अच्छा फ्लेवर ग्रीन चिली का ज्यादा आरा है लेमन है नमक है और इतना हेल्थी भी है क्योंकि दो टेबल स्पून आपने सिर्फ ओल डाला है इसके अंदर और इतना मज़ेगा बना है आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं मुझे लगता है ऐसे ज्यादा मज़ेका लगेगा किसी चीज के साथ कहने से बेतर है ऐसे ही खा लें आप भी बनाएगा और मुझे जरूर बताएगा कि आपका कैसे बना मेरा तो बहुत मज़ेका बना है चले आएं आपको इंग्रीडियन दे तो ओईली वोईल और यह है जी मटर गार्लिक और जंजर के तीन-तीन क्यूब और यह एक अनियन है दो टमाटर आते हैं अपनी स्पाइस की तरफ इसमें हैं नमक, हल्दी, रड चिली पाउडर, गरम मसाला, जीरा, सूका दनिया कसूरी मिती और यह हैं जी खड़े मसाले, तीन-चार लॉंग, दाल, चिनी और बड़ी लाची, तो चले आएं इसको बनाना शुरू करते हैं इसको बनाते हैं जी देखची में पलकी में डालते हैं अब जी इसमें एड कर देते हैं एक ग्लास पानी अब डालते हैं अनियन लिए जाता है टोमाटर गार्लिक और गंजर यहाँ पे तो पता है यहाँ पर बहुत कम लोग हैं जो कुर्बानी करते हैं ज्यादा हम सब जो अपने लोग हैं वह अपनी कंट्रियों में कर लेते हैं यहां तो अब टक्नोलजी का दमाना आपको पता है ओन-लाइन भी यह तो हमारी हुष्किसमति किसी ने आपकर बाने की तो चल से हमें भी घोष्ट आया तो मेरी बेटी ने चखा है, तो कहती है इसमा इतना मजे का बनाया और आप थोड़ा से बनाया है मैं कहा जी पुत्तर सान हुए नहीं आया सी तो चले जी अब ये कीमे को हम 15-20 मिनट के लिए रख देते हैं पकने के लिए उतनी देर में जी अपने बाकी के बरतन जो बढ़े हैं उनको करते हैं किमे को जी रखे हुए तकरिबबं 15 मिनटा वो चुके हैं इसके इंड़कवा सा पानी हैं अब दिसका जी डगकन उतार के इसको ऐसे ही पानी को बाइ करते हैं कीमे का पाई बेखे हैं अच्छी कग जब ग्राई हो चुका है अब इसमें ओयर डालते हैं पीम ये छोटी डोई डाली है मैं अब इसकी पट्नेया अच्छी तरह बनाई परीबन पीम से चार मिनट के लिए पाक कीमा अच्छी तरह भून जाए अब फिर इसमें एड़ करें जो में ये देखें जी कीमे ने ओल छोड़ दिए अब इसमें एड़ कर देते हैं मटर मटर ये फ्रोजन वाली है इसमें कोई पानी नहीं मैं एड़ करूंगी तो अब इसकी आज कर देते हम मेडियन इसको हम रख देंगे तकरीबं 6-7 मिनट के लिए अब जीसको रखे हुए 7-8 मिनट हो चुके हैं अब जीसको करते हैं तेज कीमा और मटर की एक से दो मिनट के लिए बुनाई कर लेते हैं बुनाई जी इसकी हो चुकी है अब चूला कर देते हैं बंद और गार्णिश करते हैं जी इसको धनिया के साथ कीमा मटर बहुत मज़े के लाड़ी हुए है अब जी इनको करते हैं डिश आउट ये देखें जी दोनों चीजें हमने कर दिया डिश आउट ये देखें जी इतने मज़े के ये बनिया ना क्या अब मेरे पास होते तो आपको भी थोड़ा सा मिल था खाने के लिए खाने के लिए नहीं चकने के लिए ये बस चकने वाला बना है और ये है जी हमारा बहुत ही मज़ेगा कीमा तो अब आप से लेते हैं अजासत मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ अपनी बहुत सारी दौाओं में याद रखिएगा और बेल आइकोन प्रेस करना ना ये दाएगा.